सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आप तक पहुंचते रहे हमारे वीडियो टाइम टू टाइम। हाय दोस्तों, मेरा नाम है विश्वास और आप देख रहे हैं BNC universe channel on YouTube. आज हम लेके आपके लिए एक ऐसा वीडियो जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्प कर सकता है Australia जाने के लिए। अगर आप जो है अनस्किल्ड हैं, अगर आपकी जो क्वालिफिकेशन कम है और अगर आप जो है इंग्लिश एग्ज़ाम नहीं दे सकते, तो आज का वीडियो जो है आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको जो है पता चले कि किस तरह से आप जो है Australia जा सकते हैं और वहाँ पे जो है आप काम कर सकते हैं। इसके बारे में आज का पूरा video. So let's start the video. काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि क्या कोई ऐसा जॉब है जिसमें कि हम जा सकें और वहाँ पे जो है Australia में काम कर सकें, क्योंकि हमें जो है काम तो करना है बट हमारे पास उतनी स्किल नहीं है, उतना ज़्यादा जो है एजुकेशन का बैकग्राउंड नहीं है और Experience भी उतना ज़्यादा जो है नहीं है, जिसकी वजह से जो है हम जो भी प्रोग्राम आते हैं स्किल्ड वाले उसमें जो हम क्वालिफाई नहीं करते। तो आज जो है हम आपके लिए वैकेंसी लेके आए हैं Australia से, जिसमें कि अनस्किल्ड वर्कर की रिक्वायरमेंट है और ये जो रिक्वायरमेंट है ये ये Visa कैटेगरी 417 के अंतर्गत आता है। तो आप जो है इसके डिटेल्स एक बार चेक कर सकते हैं। वैसे मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि क्या होता है ये Visa कैटेगरी और किस तरह से जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसी की कि क्या है ये वैकेंसी। ये जो वैकेंसी है ये कंस्ट्रक्शन लाइन में है, तो काफ़ी सारे अनस्किल्ड काम जो कंस्ट्रक्शन लाइन में होते हैं वो सारे कैटेगरीज के लिए जो है यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। तो काफ़ी सारे लोगों को जो है यहाँ पे बुलाया जा सकता है। तो इसमें जाने के लिए जो है आपको जो Visa कैटेगरी है 417 उसके अंतर्गत जो है फिट बैठना पड़ेगा। ये Visa कैटेगरी 417 क्या है? ये 417 जो है ये वर्किंग हॉलीडे कैटेगरी में आता है, जिसमें कि आपको थ्री मंथ्स का Visa मिलता है। आप सोच रहे होंगे कि थ्री मंथ्स कम है, हम जो है इतने कम टाइम में क्या कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एक इजी एंट्री मिल रही है आपको Australia में। अगर आप एक बार Australia पहुँच गए तो आपको जो है बहुत सारी और भी चीज़ें जानने को मिलेंगी जो कि आपको इन फ्यूचर हेल्प करेगी कि किस तरह से जो है आप अपना टेन्योर एक्सटेंड कर सकते हैं या फिर किस Visa कैटेगरी में जो है आप कन्वर्ट करा सकते हैं अपने आप को, ताकि आप जो है वहाँ पे और स्टे कर सकें या फिर आप जो है वापस आके फिर दूसरी बार भी Visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो Visa कैटेगरी है 417, इसमें जो है आपको तीन चीज़ें ध्यान में रखनी होती है। सबसे पहली चीज़ जो है आपकी एज। आपकी एज जो है 18 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए। हमारे कुछ पेड सब्सक्राइबर की जो है एज 18 से 30 के बीच में आती है, उनका जो है हमने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है, क्योंकि वीडियो बनाने से पहले ये इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंच गई थी, तो हमने सोचा कि जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जो है उनका अप्लाई कर दें, फिर जो है वीडियो आप तक पहुंचाए। तो कुछ लोगों का तो एप्लीकेशन हो चुका है, तो आप भी जो है जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई किस तरह से करना है वो मैं आगे बताऊँगा। तो दूसरी जो यहाँ पे रिक्वायरमेंट है वो है आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए।
बिना पासपोर्ट के आप कहीं पे भी नहीं जा सकते, तो इसलिए पासपोर्ट होना चाहिए, दूसरी रिक्वायरमेंट है। और तीसरी रिक्वायरमेंट यहाँ पे ये है कि आप जो है तीन महीने तक वहाँ पे काम करने चाहिए रूरल एरिया में। तो ये तीन जो है रिक्वायरमेंट है। पहला आपका एज जो कि थर्टी के नीचे होना चाहिए और अठारह से ज़्यादा होना चाहिए। दूसरी चीज़ आपके पास एक वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए। और तीसरी चीज़ जो है आप तीन महीने या फिर 88 डेज़ जो है एक रूरल एरिया में काम करने चाहिए। तो अगर ये तीन रिक्वायरमेंट आप जो है मीट कर रहे हैं देन आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जब आपका ये टेन्योर ख़त्म हो जाएगा 88 डेज़ का, उसके बाद जो है आप सेकेंड हॉलीडे वर्क वीज़ा के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और उसके बाद जो है थर्ड वर्क हॉलीडे वीज़ा के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ जो है लंबी भी चलेगी। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आप जो है 417 के बारे में जो है ज़्यादा डिटेल में पढ़ सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा जिसमें आप जो है इस जॉब में अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ इस वीज़ा के बारे में जो है पढ़ भी सकते हैं। तो देखा जाए तो वो सारी रिक्वायरमेंट जो है उतनी ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है और इसमें जो भी कैंडिडेट सिलेक्ट होंगे उनका जो है प्रोसेस भी बड़ी आसानी से होगा। तो इसलिए जो है ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उन लोगों के लिए जो लोग की जाना चाहते थे as a unskilled labour Australia, और ये मौका जो है आपको हाथ से नहीं जाना देना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि ये जो है कंस्ट्रक्शन लाइन का काम है, तो अगर आप जो है कंस्ट्रक्शन का काम कर सकते हैं, हैवी लोड उठा सकते हैं और Australia के ईस्ट एरिया में जो है रह सकते हैं, देन आपके लिए जो है ये प्रोग्राम बहुत ही परफेक्ट है और ये वैकेंसी जो है आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। देखिए कंस्ट्रक्शन का काम है तो सोच समझ के हाँ बोलिएगा, ऐसा नहीं है इसमें कि आप जो है वहाँ पे जाके फिर काम चेंज कर देंगे। जैसे मैंने तीसरा जो क्राइटेरिया बताया था कि 88 डेज़ जो है आप वहाँ पे काम करने होने चाहिए, तो वो चीज़ जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखनी पड़ेगी और फिर जो है आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है ये। काफ़ी सारे लोग जो कि अनस्किल्ड है, जो कि जाना चाहते थे Australia, काफ़ी टाइम से जो है बोल रहे थे मेरे को कि उनको जो है Australia जाना है, देन उनके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो अगर आप जो है इन तीन क्राइटेरिया में फिट बैठते हैं देन मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है, या फिर आप जो है हमारी वेबसाइट W W W B N C universe dot co dot in इसमें विजिट कर सकते हैं। उसमें जो है हमने वो जॉब पूरे डिटेल में आपको बता रखा है कि क्या-क्या चीज़ें जो है चाहिए, और उसके बाद जो है अगर आप उसमें सही बैठते हैं देन आप जो है वहाँ पे अप्लाई भी कर सकते हैं। अप्लाई नाउ का बटन जो है आपको क्लिक करना है और उसके बाद जो है दो तीन चीज़ें आपसे वहाँ पे पूछी जाती है, जैसे कि आपका नाम, आपका ईमेल आईडी और आपका सीवी जो है आपको वहाँ पे अपलोड करना रहता है। ये सारी चीज़ें अगर आप कर देते हैं देन आपका जो है सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन हो जाता है। और जो लोग भी शॉर्टलिस्टेड होते हैं उनको जो है आगे का प्रोसेस फिर समझाया जाएगा। ये जो कंपनी है ये Australia में ऑलरेडी बेस्ड है, तो सारी कन्वर्सेशन जो है वो Australia से होंगी, डायरेक्टली ही कोई भी यहाँ पे जो है मीडिएटर नहीं रहेगा। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। काफ़ी सारे पैसे भी आपके बच सकते हैं क्योंकि Australia जाना काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली भी होता है। काफ़ी सारे लोग दस दस बीस बीस लाख रुपए जो है मांगते हैं Australia में आपको भेजने के लिए। तो ये एक अच्छा मौका है जहाँ पे आप जो है जा सकते हैं Australia काफ़ी कम पैसे में और अपने लिए एक गोल्डन करियर बना सकते हैं। Australia में काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। तो ये अपॉर्चुनिटी हाथ से जाने मत दीजिएगा और ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिएगा अगर आप जो है इसमें फिट बैठते हैं तो। फिर भी आप जो है अपनी तरफ से थोड़ी सी छानबीन कर लीजिए और फिर अगर आपको सही लगे देन आप अप्लाई कीजिए। आपको कोई भी डाउट आता है देन आप जो है कमेंट सेक्शन में उससे पूछ सकते हैं, क्योंकि बिना पूछे अगर जो है आप अप्लाई कर देंगे और कहीं पे कुछ रुकावट आती है देन आप जो है फिर ब्लेम गेम ना खेलते हुए फिर डायरेक्टली जो है हमें डाउट पूछ सकते हैं। हम जो है हर टाइम आपकी मदद करने के लिए तैयार रखते हैं। ये चैनल भी हमने इसीलिए ही स्टार्ट किया था कि हम जो है आपकी मदद कर सकें, तो इसलिए सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, अपना प्यार दिखाइए इस चैनल के लिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा। और साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि ये जो अपॉर्चुनिटी है ये दूसरे लोगों तक भी पहुंचे देन ये वीडियो ज़रूर जो है शेयर भी कीजिएगा। तो बस इतना ही कहना चाहता था आज के हमारे इस वीडियो में। Sir Vishwas signing off, stay connected.